एक चोटी प्लेट है सँसके तेर्षा वाट टे सप्लेट लोकल है लाहर में बनरी है इसकी है निहारा आपको दिए रहा आस बैग इसकी है कि वार्ट एंपेर यह आप देख लें कितने एंपेर हैं कितने वार्ट है कि साफन हजार हो और यह संलाइफ के नाम से लाहर में बन रही है लोकल प्लेड है एक छोटे सेट अप के लिए यह बहुत बैटरी इन्हें आपको संलाइफ के लिए अच्छे चोटे सेट अप लिए आप लेड ले और एक चार्जर है पी डब्लू एम चार्जर इस वक्त सुबा का वक्त है बिल्बुल यह फजर के बाद का वक्त है इस वक्त जो है वो जिसमें कोई एम्पेर या कुछी भी नहीं आ रहा है तो यह प्लेड आपको मिल जाएगी जो मैंने पहले दिखाए आपको संलाइज की गया रादार बादार की 150 वाट की और यह चार्जर आपको मिल जाएगा इसमें जब सोलर दूप आएगी तो सोलर के एम्पेर यहां चुरू जाएंगे और बैटरी के वार्ड यहां दिखाना चुरू कर देगा यह ठीक है अभी बतारा बैटरी कि इतनी है बारा प्वाइंट्टू बैटरी की इस वक्त जो है वो कंडिशन है और इस वक्त उनतिस यहां देखे और बेटरी जो है वो बाची भी है 56 फिस एक पशल्ट बैटरी जो है वो चार्ज है तो यह तो यह आधर आपको मिल जाए गाट थाइस सो तीन अड़ा ग़ाइन यहां प्टारा मिलेगा लिगा प्टेश फिचाजर दिखा हो थैढ रहां आपको कि सईट बार बाटी प्लेट भी लगा सकते हैं अच्छा बाग की इसमें जो है आप यह एक बैटरी है एट जीएस की पिच्छे एसी वोट की पिच्छे सी एंपेर की यह देखें अब यह बैटरी आपको मिल जाएगी तक्रिबन 20-22,000 रुपे की प्लेट जो मैंने आपको दिखाई है वह है वह आप समझे लें यानि 20,000 यह तीन अजार यह तरीस जार यह हो गए और 11,000 की आप वह लेने तो यह आपका 30,000 और 32,000 के अंदर आपके छोड़ा सैट अप बन सकता है जिससे आप लोट शैटिंग के दोरान जो है वह दो पंके और सब्सक्राइब तो पंके आपके सुबांट नौ बज़ें से लेके आपके शाम शे बैर तक जो सोलर पे चलते रहेंगे उसके बाद यह बैटरी जो है उसको चार पांच घंट और बैक UP देगी अगर आपकी लाइड चले यह जो PMW Charger है यह सरिफ MPR जो है प्लेड के उसके दर यह बैटरी को चार्ज करता है और अगर आप इसकी जगह MPPT Charger लगा लेंगे जैसे 3000 के वह 10,000 उपे गया है तो उस सुरत में आपका बैक बढ़ी आएगा उस सुरत में इस प्लेड में आपका बैक अप तकरीबन जो है सुबह 9 बज़े से लेके 12 बारा बे तक वह आपके दो पंके यानि एक पंका और तीन चार्ल लाइटें जलती रहेंगे लाइटे तो इसमें अगर एक प्लेड आप 585 वाट की लगा लें और MPPD चार्जर लगा लें और बैटरी यह वाली हो प्लेटरी को चार्ज करता है तो उस सूरत में आपका जो है वह लोट और आपका बैक अप वह बहुत ज्यादा बढ़ जाएगा 24 घंटे हो जाएगा उस सूरत में जब आप 585 वाट की और प्लेट लगा लेंगे MPPD चार्जर का फायदा यह है कि जो वाट है वह उसको भी एमपेर बनाकर बैटरी को चार्ज करता है तो उस सूरत में जो है बैटरी भी चार्ज रहती है और क्या ना में वह सोलर धूप से जो है वह आपके पंके लाइटे चलते रहती इसलिए 24 घंटे आपका जो है एक पं 585 वाट की उसका इदाफा करते हैं तो उस सूरत में यह और MPPD चार्जर का तो पर 55 अधार तक चला जाएगा और अगर आप सिर्फ यह बैटरी और PWM चार्जर और 500 वाट की प्लेट इस्तेमाल करेंगे तो उस सूरत में 35,000 के अंदर यह आप लोड शेडिंग के वक्त आप आपको बैकर मिल जाएगा लोड शेडिंग में आपको परिशान ही नहीं होगी तो यह चोटा सेट अप के मताबिक मैंने बता दिया आएंदा मैं इंशालला 24 गंटे 2 पंके और 4 लाइटों का भी सेट अप किस तरह बनेगा बता दूंगा इसमें कोई मुश्किल नहीं आप माइनस प्लस बैटरी के हो गए यह माइनस प्लस आउट के हो गए इससे आप पंके लाइट वगारा चलाएंगे बारा वोड की आप देख लें कि एम डबलू चार्जर है तक्रीबन तीन साल हो गए चार्जर भी चलना यह वाला और यह बैटरी भी चल लिए और यह सब्सक्राइब होती है तो यह आज की वीडियो मैंने बनाई है और आपको बता दिया है वारा दिखाएंगा बैटरी आपको रीजी एस्की वाटगी लात्याों आप उपर से शोलर की दो तारे लिया हैं वहांसे लगा इस पर लगा दें दो बैटरी की तारे हैं ईज़े लंगा के यह लगा दें और दो यह आउट की है जिससे आप फंके लायरयटों में पांच घंटे की उस पे अराम से बैकप दे देगा और अगर आप ने इसमें बड़ी अगर प्लेट लगा ली और MPPT चारजर लगा ली इदाफा कर लिया तो फिर 24 घंटे आपका बैकप चल जाएगा क्योंकि यह जो PMW बैटरी को चारजर है यह सिर्फ बैटरी को चारज करता है MPR से जो MPR उपर से आ रहे होते हैं इसके सोलर प्लेट यह और वाट को जाय कर देता है तो वाट को MPR बनाने के लिए MPPT चारजर है वह अगर आप लगा लेंगे तो इससे वाट भी जो MPR बन जाएंगे और आपका बैक अब बढ़ी आएंगा जजाका लगा फैर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देगा और जो लाइक भी कर देगा खुदा हाफिस